स्वालोगाई जो पाकिस्तान अर्शर्य लेगा इस टेस्माच ही हो रहा था उसका 3डिन का भी खेल खतम हो चुका है जहां पर एसा लग रहा था कि ड्रह गीतरannt म्याच जा रहा है आज 3िय दिन में कुछ ट्रेस्ट देखने को मिला िंट्रेस्टिंग ट्रिस्ट तो उसके ब बो 256 पर 9 गेट गिरा और वो डिक्लार कर दिये अस्ट्रेला टीम ने उसके बाद जो पाकिस्तन बल्ले बाजी करने आज एसा सब को लग रहा था कि सायद ये भी बहुत लंबे खेलेट पारी खेलेंगे और ड्रॉग की तरफ म्याज जाएगा पर एसा नहीं हुआ अस्ट्र के अंदर अस्ट्रेला ने 148 रन पर ही यानि उनका 556 रन की जवब में पाकिस्तन अपनी पेले इनिक्स में सिर्फ 148 पर अलाउट हो गया है तो अगर बात करेंगे तो पाकिस्तन की तरफ में सिर्फ बाबर आजम ने कुछ इंटेंट दिखाई 36 रन की पारी उनोने के को ही टिकते हुए दिखाई नहीं दिये और मिचल स्टाग गजब की रिवर्श्वेंग गेंद वाजी किये और तीन विकेट जटके स्वेप्सन जो की आपना डेब्ब्यू कर रहे ते वो भी दो विकेट लिये तो इसी तरह से पाकिस्तन 148 पर अलाउट हो गया इतने बड को सेज करते हुए उसके पाद अस्टेलिया फिर से ब्याटिंग ले लिया फोलो नहीं दिया फिर से उन्होंने ब्याटिंग ले लिया सायद उनके बोलोरों को थोड़ा रेश्ट देना चाहते थे और अभी तक जब 30 दिन का स्टम्स हो गया है तब तक अस्टेलिया ने 81 र की लीड अभी तक हो चुके है और अस्टेलिया की क्रीज पे नौटा उट है उस्मान खाजा जो की बहुत ही गजब की सतक लगाये थे पहले इनिक्स में और लैंबू चाने भी उनके साथ नौटा उट है और दोनों ही आटाकिंग रिकेट खेल रहे हैं क्योंकि उस्मान ख देखते हैं किसा आगे बढ़ता है म्याच कुछ इंट्रेस्ट जगा है जरूर म्याच में अगर अश्ट्रिया कल पहले सेशन खेलने के बाद अगर डिक्लारेशन दे देता है उसके बार उनके पास बहुत ही अच्छा चांस रहेगा पाकिस्तान को पिर शौलाउटर के यह म्याच जीचने का तो देखते हैं क्या होता है चौथे दिन की अपडेट लेकर आपके साथ जूड़ेंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों अभी मैं चलता हूं बाए बाए